असलाम अलीकुम इस तरीक से आप सबको पता कि हमारी HTML ग्लासे चल्मी और क्लासे ज़रेगों अन्लाइन लेक्टर के वो रिकॉर्ट करते हैं तो आज इस ट्रॉपिक को मैं लोग इसके स्करने लगें यह हमारे पाक बेसिकली एक form creation है किस तरीक से आप basic HTML का form creation कर सकते हो using HTML अच्छा इसके अंदर में प्योड HTML के tag use कर दूँगा और उसके थुरू मैं आप तो बताँगा कि आप form की fields किस तरीक से manage करेंगे और किस तरीके से स्क्राइब आप coding कर सकते हो ठीक है तो form में रिपास औरड़ी यह बना वह form है ठीक है यह पहले coding कर चीक हो ताकि time जो हो हमारा कम consumer और video की recording जो आप आप लोगे पाल से आएगी उसकी timing कम हो जाए ठीक है इसफ़ेसे मैंने पहले ही coding जो हो करना है आप लोगे जो सबसे पहले हमारे पास जो हो एक form बना वाई इसमें यूजर नेम आप यहां से कुछ लिए for example पासफट में आप इंटरिकर्ट में ने लिख दिया email id में ने इसमें सट रब दीक है email id मेरे पास क्या है ठीक है जो आपने एक पास जेंडर में बता दी अच्छेंडर में हमारे पास क्या होना चाहिए एक अपने एक पी select होनी चाहिए तो हमारे तो दही काम होगा है कि हमने mail को select कर दिया date अब बार यहां से में कुछ भी इंसर्टर देता हूं message जो है मैं यहां पे write देता हूं चाहिए यह काम आप हमने किस तोली से लेकना है यह काम हम लोग करते हैं इसकी विए सबसे पहले हम लोग चैक करते हैं कि ठीज हम इसकी coding कर लिए अच्छाह यह जो coding जो है मैं not pae plus plus पे कर जाओ और software यह मैं कर लेखा हूं अगर हम बात करें, कुछ बेसिक चीज है, आपने HTML का tag open करना, HTML का tag close करना है, उसके पर head open करना, head को close करना, head के अंदर आप भी यूज करें, वो title यूज करते हो, title आपने दे दिया के, कोई भी form का name दे दो, for example, आपने वो, create new form, मैंने title दे दिया, के हमारा जो title दे है, create new form, इसके body, coding जितनी भी होगी, वो हमारे पर body के tag के अंदर use होगी, ठीके, अच्छा, body के tag के अंदर, मैंने tag use किया है, table का, ठीके, table आप पहले पर शुक हो, table की मिने रौर, column होती है, tr जो, draw को represent करता है, और td जो, column को रिंच हो, ठीके, table के अपर, जो width है, इसके अंदर मैंने css use की लिए, ठीके, css इसके अंदर, css कैसे बतल लगा, कि style का tag, जहां पर भी आता है, explain that के वह मत्वा css है, ठीके, css मैंने apply की लिए, और table के उपार, अच्छा, उसके बाद table के अंदर, मैंने form का tag use किया रहा, इसके अंदर, जो main चीज़े, form की, वो क्या है, जो भी ची username, यह लिखा बाद है username, username को यहां पर मैंने लिखा एक column के अंदर, उसके लिए label लगाया, अब इसके अंदर, जो भी कुछ मैं डाइट करना हो, यह कलाती है, input field, input field बनाने के लिए, हमने क्या लिखा, next column के अंदर, input, type, tags, और table, उसको close करते है, ठीके, जो यह हमारे पस एक field बने, next field में हमारे पस again एक label है, और उसके साथ password लिखा हुआ है, तो अब password हमें, यहां पर password क्या करना होगा, यह वाली field, as it is, मैंने यहां पर यहां के रखी, और username की जगा, मैंने password कर दिया, और यही field मैंने एकड़म exactly यहां पर write करी, बस type में क्या लिख दिया है, मैंने password क्योंकि, यह जो है मेरे पास field जो है, फासफट की है, उसके बाद, next field हमारे पास है, email की, email की हम लोग इसी तरी से level use, जितने भी level है, level का type simple use होगा, और input type जो है, मैंने इसकी email करती है, क्योंकि email मुझे write करना है, ठीक है, उसके बाद मेरे पास option है, gender, gender का level बना है, जेंडर लगे हमने radio button यूस करने होते है, radio button हम किस करते है, radio button हम किसे कहते है, radio button हम उसको बोलेंगे, जहांपर रखे मुझे 1 से कसी 2 option में से, किसी 1 को select करना होगा, तो वहाँ पर मैं जो use करूंगा, radio button को lack करना, ठीक है, इसी तरीगे से, जिसके हमारे पस most like option हाता है, अगर दोनों में से कोई एक जीज़ आपने स्लेक्शन करनी है तुम आप रेडियो बॉटन करना है अगर आपके आपके आप कौन कौन से कोर्स करना चाहा रहे हैं सही है MS Office, CIT, DIT, Web Designing अब इसमें से आप दो तिन कोर्स कर सकते हो ठीक है तो आप Multiple Choice कर सकते हो इस पर चेक लगा तो वो कहलाता है चेक बॉक्स चेक बॉक्स आगे देखेंगे यह अभी हमारे पर से रेडियो बटन जहां पर हमें किसी एक की स्लेक्शन करनी होती है तो सबसे पहले मैंने यहां पर इखा, Input, Type, Radio Button, इसके बाद Name, Gender, Gen, मतलब दोनों को एक Group के अंदर होना ज़रूरी है तभी जो है वो अलग-अलग स्ले किया है अभी क्या रहा है मेरे पर Just Mail आ रहा है सभी उसके बाद मैं यहां पर इसको राइट कर देता हूं ठीके आगी अब अब दोनों स्लेक्ट हो रहा है लेकिन अगर मैं यहां से Name का Attribute हटा देता हूं अब क्या होगा यह भी स्लेक्ट हो रहा है इस वाए से हमने Name का Attribute जो है वो दोनों में लगा के रखना है और दोनों को Same Name जो हो Assign करना है ताकि ए Group की पेडिगरी के अंदर आ है अब देखो अब मेरे पास यह अलग हो रहा है स्लेक्ट और यह अलग हो रहा है स्लेक्ट उसके बाद Date of Birth यह लेबल होता है यह list हम स्लेक्ट करते हैं list बनाते है list बनाने के लिए हम क्या करेंगे कि जब से बनाने के लिए सबस्क्राइं एक लेबल बनाया ये लेबल मेरे पास आगी यह उसके बाद स्लाक का उप्शिं करेंगे जीए तो हमाँ पर स्लाक की टेग मैंने अपन किया स्लाक की टेग को आपन करने के बार इसको क्लोस करेंगे और यहां से मैं एक option use करूंगा चीक है, फिलाल अभी मैं इसको अटा दिता हूं यहां से एक चीज में आपके लिटा दिता हूं लेकिन अब यह चीज आ रहे है नियुक्स के लिए अफिके से यहां से लगाएं यहां पे मुथी buck यहाँ पर क्या हो चाहिए है यहाँ पर क्या हो चाहिए है अब मैं इसको दुबादा अगीन स्लेक्ट नहीं कर सकता है क्यों कि यहाँ पर मैंने यूज किया है कि इसको disable और selected मतलब disable का मतलब यह by default जो हमारे पास dd का जो tag होगा हमारे पास dd की जो list होगी वो क्या होगी disable का मतलब इसको दुबादा select मैं नहीं कर सकते है selected by default जो इसके अंदर select आए वो dd ही आए ठीक है मतलब date select आए उस वैसे हमने यह option उसके बाद हमारे पास option आ रहा है text box यह message area होता है हमारे पास ठीक है और text box इसके अंदर मैंने v align का मतलब बता है वर्टेक्ली alignment वर्टेक्ली alignment मैंने इसकी क्या कर दी वनना अगर यह वर्टेक्ली alignment में ना लगाँ तो यह आपके पास कुछ इस तरीए से आ रहा है मिड में आ रहा है इसके तो मिड में यह हमें कुछ balancing फूल सी आउट लगे भी है इस वैसे आप इसकी को यूज करते है ठीक है आप करना चाहरे मिड में मिड में उसको कर सकते है बाकि लेवल वई आ गिया टैक्स एरिया रॉस मुझे कितनी चाहिए फॉल रॉस चाहिए मतलब यहां पर अटाटाइम जो डिस्प्लिय होनी चाहिए रॉस जो फोड होनी चाहिए तो इस वाएस हमने यह आप फॉल रॉस की में लगी इसके हैं जो हो में लिख भी तो यह पर पहले टेश को अ करोगेए फिलेश को ना जा ट्रॉस करोगे ते लिग उसके बाद आप काम करोगे अब इसके मुझे वह आप विट बैक जो वह दो टीक है और अच्छी यह मुने टैटल दिया तहा यह कहां आ आदा था औ कि यह टाइट है रहा है आप चाहरो अगर heading के तौर पर यहां पर लिखागा है तो अफिर आप जो सिसको नहां पर मेंशन कर सकते हो ठीक है पर गेंट टैग यूज़ कर लो अब आएच टू का टाइट यूज़ करें के बाद मैं सब्सक्राइब लोगा है इसके बाद में इसमें यूर्ट का टाइब लिए आप यहां करेंगे इस तरहीं साब काम कर सकते हैं सब्सक्राइब लोगे इस टीज़ को आपनी इंप्लेमेंट करना आयरा तो फिडबेक देना ठीक है फिर मैं नेक्स क्लास जो आपको सेंद करनेगा तो पहले आप मुझे इसक्तख करता हूँ उसके बाद हम आपको सेंद करनेगा थीक कोही भी बीकलत तो मुझे आप वाट मैं से सांट चुछ आपको जिता है थूजी है।